Hello dear friends, you are most welcome at Study IAS platform. Today we will discuss 7 December and 8 December news. इसमें फर्स्ट हमारा है सेवन DECEMBER का न्यूज़ में NALSA national legal service authority, जो THE HINDU के पेज नंबर फाइव पे था। सेकंड जो हमारे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो है climate change, second news The Hindu के पेज नंबर टेन से। उसके बाद एट DECEMBER के न्यूज़ की हम डिस्कशन करेंगे, उसमें से फार्मर्स असिस्टेंस स्कीम, तो इसमें कालिया स्कीम और पीएम किसान स्कीम। सेकंड इसमें मिजल्स एंड रुबेला वायरस जो है इससे संबंधित दो तीन बातें करेंगे। थर्ड नंबर का टॉपिक है कोडिफिकेशन ऑफ इंडियन लॉज, तो इससे रिलेटेड कुछ बातें हैं उनकी हम बात करेंगे। फोर्थ है review of creamy layers reservation, तो इसके ऊपर पहले भी हमने डिस्कशन किया था, आज फिर इसके ऊपर कुछ जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उनको लेकर डिस्कशन करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। आज हमारे पास दो पेज एट DECEMBER के और एक पेज ओनली कहाँ का किसका है, सेवन DECEMBER का, यही जो हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो फर्स्ट है नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी। ये जो अथॉरिटी बनी थी ये क्या है, एक स्टेटरी बॉडी मीन्स सांविधिक संस्था। लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट 1987 के तहत इसको बनाया गया। इसका मेन मकसद था free legal service to the weaker sections of the society, means society में जो गरीब लोग हैं उनको क्या प्रोवाइड करना, जो विधिक सेवा है कि अगर उनके ऊपर किसी तरह का कोई मुकदमा चलता है तो वो कई बार क्या होता है कि उनके पास पैसे नहीं रहते मुकदमे लड़ने के, वकील करने के, तो ये पूरी तरह ये कौन प्रोवाइड करेगा, नलसा। हमारे यहाँ संविधान में आर्टिकल थर्टी नाइन ए है जो क्या बोलता है कि free legal aid to poor and weaker section of the society, means गरीब जो है और जो पिछड़े हुए लोग हैं उनको लीगल सर्विस प्रोवाइड की जाएगी आर्टिकल थर्टी नाइन ए के तहत, जो क्या है एक डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में आता है। नलसा जो है इसका जो मेन पैट्रोन इन चीफ, जो मेन चीफ है कौन रहता है, सीजीआई, और सीनियर मोस्ट जज जो है इसका एग्जीक्यूटिव चेयरमैन रहता है, कार्यकारी अध्यक्ष इसका कौन रहता है, सुप्रीम कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज। इसके पास पावर क्या है, marginalised and excluded group of the society legal literacy और अवेयरनेस को बढ़ाना, उनमें विधिक जो है साक्षरता उसके बारे में बढ़ावा देना कि कैसे कैसे मुकदमे चलते हैं, वकील कैसे कर सकते हैं, हमको फ्री में वकील कैसे प्रोवाइड होगा, ये सब बातें क्या है लीगल लिटरेसी। लोक अदालत को बढ़ावा देना, उनको और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना।
ताकि अल्टरनेटिव डिस्प्यूट जो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन है मैकेनिज्म को बढ़ावा दिया जा सके। अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन मैकेनिज्म का क्या मतलब है कि जनरली हम जब भी कोई मुकदमा होता था, एफआईआर होती है, उसके बाद कोर्ट कचहरी के चक्कर में क्या लगते रहते हैं, आदमी परेशान होता रहता है। लेकिन यहाँ लोक अदालत में डायरेक्टली दो, दोनों पार्टियाँ मिलती है और एक म्यूचुअल बेसिस पे क्या हो जाता है, उनके बीच में आपस में सुलझा मीन जो भी कोई मुकदमा रहता है या मुद्दा रहता है उसमें सुलझाव कर लिया जाता है। ये एक इनफॉर्मल, क्विक मतलब जल्दी होने वाला, इनएक्सपीरियंस और इफेक्टिव रिजोल्यूशन है डिस्प्यूट्स को लेकर। Minimise the load of adjudication on the overburden judiciary, means judiciary पे पहले से ही बहुत सारे मुद्दों को लेकर क्या है, बर्डन है, उनसे भी इससे बचा जा सकता है। लोक अदालत पे क्वेश्चन आ चुका है, यूपीएससी में पूछा जा चुका है कि लोक अदालत क्या करती है। लोक अदालत में सिविल और क्रिमिनल दोनों मामले जा सकते हैं। साथ ही में लोक अदालत के द्वारा अगर कोई एक बार निर्णय दे दिया गया है तो उसकी पूरे इंडिया में कहीं भी अपील नहीं की जा सकती, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो। लोक अदालत ने एक बार निर्णय दे दिया तो वो निर्णय क्या है, फाइनल। हाँ, लोक अदालत में लंबित मामले और जो मामले अभी तक सुप्रीम कोर्ट मीन्स किसी भी कोर्ट में नहीं पहुंचे हैं वो लोक अदालत में आ सकते हैं। लेकिन अगर एक बार मामले की सुनवाई कोर्ट में स्टार्ट हो गई तो वो लोक अदालत में नहीं आ सकते। क्लाइमेट चेंज से संबंधित एक intergovernmental in intergovernmental panel on climate change, इसकी एक स्पेशल रिपोर्ट है, the impact of higher global temperature on land, ocean and cryosphere, कि जो हायर ग्लोबल टेम्परेचर है मीन्स जो वैश्विक तापमान बढ़ रहा है उसका ज़मीन पर, ओशियन मीन्स समुद्र पर, और जो क्रायोस्फीयर मीन्स जो बर्फ़ की लेयर्स जमी रहती है आर्कटिक अंटार्कटिका में, उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके बारे में एक रिपोर्ट थी। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हम पहले ही देख चुके हैं कि ये दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह में हुआ था, जिसके तहत कुछ कुछ जो एक ग्रीन क्लाइमेट फंड बनाया गया था। इसमें एक है United Nations framework convention on climate change, ये भी हमको पता है कि ये 19 जो रियो अर्थ समिट हुआ था उसके तहत ये आया था। 1992 का जो अर्थ समिट है U N F triple C, उसके बाद U N C C D and C B D, U N C B D United Nations convention on biological diversity, United Nations framework convention on climate change and United Nations convention for combat desertification. तो तीनों जो 1992 में जो रियो समिट हुई थी उसके तहत ये आए थे, तो ये थोड़ा सा याद रखना। इसी में कहा गया कि री Reinforcing the principle of common, एक C B D R, C D R, ये इसमें क्या होता है, कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी सभी की समान है लेकिन डिफरेंट डिफरेंट रहेगी। जैसे अगर, अगर हमको एमिशन कम करना है, सी ओ टू एमिशंस, तो जो डेवलप्ड कंट्री है उनके ऊपर ज़्यादा बर्डन रहेगा, जो डेवलपिंग कंट्री है उनके ऊपर कम बर्डन रहेगा। लेकिन इसी को बोलते हैं common but differentiated responsibilities and respective capabilities. Industrialized nations to provide liberal transparent funding to developing countries under Paris agreement. हाँ, इसमें एक ग्रीन क्लाइमेट फंड का एक प्रावधान आया था जिसमें हंड्रेड बिलियन डॉलर का फंड बनेगा, जिसके तहत क्या होगा, डेवलपिंग कंट्रीज को क्या प्रोवाइड किया जाएगा, फाइनेंशियल हेल्प, ताकि वो क्लाइमेट चेंज के जो खतरे हैं उनसे निप-, निपट सकें। और ये क्वेश्चन यूपीएससी 2016 में पूछा गया था कि ग्रीन क्लाइमेट फंड कितने का है, और इस चीज़ का एक पॉइंट था हंड्रेड बिलियन डॉलर से, वहाँ से क्वेश्चन पकड़ में आ सकता था। एक सेंटेंस लिखा हुआ था कि पेरिस क्लाइमेट में इतने डॉलर का एक फंड बनाया गया है, उसमें एक हज़ार बिलियन डॉलर लिखा हुआ था, जबकि कितना होना चाहिए था, हंड्रेड बिलियन डॉलर। एट दिसंबर में एक फार्मर असिस्टेंस स्कीम आई है, government, Orissa government. Orissa government पहले काले स्कीम के तहत जो किसान थे उनको दस हज़ार रुपये पर ईयर देते, देता था, लेकिन अभी इन्होंने क्या किया कि पीएम किसान के छः और काले स्कीम के इन्होंने दस से चार कर दिया, ताकि टोटल मिला के कितना रह जाए सालाना दस हज़ार। तो ये इस टाइप की स्कीम दूसरे स्टेट भी अपनी पर्सनल स्कीम और पीएम किसान दोनों का फ़ायदा ले सकते हैं। तो ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है कि जैसे उड़ीसा गवर्नमेंट में दस हज़ार किसानों को मिल रहा है सालाना, वैसे ही और स्टेट गवर्नमेंट भी ऐसा कर सकती है कि पीएम किसान की छः और खुद की तरफ से कोई ऐसी स्कीम निकाल कर पैसा बढ़ा सकती है। सेकंड टॉपिक है कि इसमें मिजल्स एंड रूबेला। तो मिजल्स क्या है, हाईली कंटेजियस वायरस है जो कि अनवैक्सीनेटेड जो चाइल्ड रहते हैं जिनमें टीकाकरण नहीं हुआ है उनके थ्रू ये फैलता है। इससे ब्लाइंडनेस मीन्स अंधापन, निमोनिया और डेथ बच्चे की हो सकती है। रूबेला जो वायरस है ये कंजेनाइटल रूबेला सिंड्रोम डेवलप करता है। इसमें अबॉर्शन और बर्थ डिफेक्ट बच्चे में, जैसे हार्ट वाली प्रॉब्लम कोई अंदर हो, आइज या फिर ब्रेन, इनमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है बच्चे में। तो मिजल्स एंड रूबेला वायरस बच्चों के लिए बहुत डेंजर है। मिजल्स एंड रूबेला वैक्सीन इनके लिए प्रोवाइड है, तो ये थोड़ा सा याद रखना, measles and rubella. Codification of Indian law, तो enactment of the correct, uh, charter act, जो चार्टर एक्ट था ना थर्टी थ्री का हमको पता है ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा जो बनाया गया था, इसमें पहले इंडिया में सबसे पहला लॉ कमीशन बनकर आया, मेकाले जो थे, लॉर्ड मेकाले, उसकी चेयरमैनशिप में। और इसने क्या किया था कि इंडिया का एक लाया इन्होंने कोडिफिकेशन किया आईपीसी का और दूसरा किया सीआरपीसी का, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। आईपीसी जो इंडियन पीनल कोड है उसमें लॉ बनाए गए कि क्राइम किस किस को माना जाएगा और उसके तहत क्या लॉ होंगे। और सीआरपीसी जो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, इसके तहत क्रिमिनल कोड की स्थापना और किसी भी इन्वेस्टिगेशन में जो सज़ा दी जाएगी इन्वेस्टिगेशन दौरान उसकी पूरी प्रोसीजर क्या होगी, इसी को क्या बोलते हैं, कोडिफिकेशन ऑफ इंडियन लॉ, जो किसके अध्यक्षता में हुई, लॉर्ड मैकाले, जो फर्स्ट लॉ कमीशन था हमारे आज़ादी से पहले। ये थोड़ा सा याद रखना। फोर्थ नंबर का है review of creamy layers reservation. तो क्रीमी लेयर होता क्या है, जैसे दूध के ऊपर क्रीम निकल जाती है, उसके बाद दूध नीचे का दूध रहता है उतना इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता, ऊपर पूरी क्रीम क्रीम निकल जाती है। उसी तरह समाज में भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास बहुत सारी धन संपदा है और उनके पास पूरी संसाधन होने के कारण जो रिजर्वेशन है उसका फ़ायदा वो ले लेते हैं, इसीलिए उनको बोलते हैं क्रीमी लेयर वाले लोग। तो गवर्नमेंट ऑफ जो सुप्रीम कोर्ट है उसका कहना ये है कि कहीं भी चाहे एस सी एस टी हो चाहे ओ बी सी हो, इनमें क्रीमी लेयर बनाया जाए। तो ओ बी सी का हमको पता है कि अभी सात लाख क्या है, आठ लाख क्या है, आठ लाख जो लोग कमाते हैं उनको वो क्रीमी लेयर के दायरे में आते हैं। लेकिन एस सी एस टी में अभी ऐसा नहीं है इनकम का। लेकिन प्रमोशन में गवर्नमेंट ऑफ जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कहा है कि क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट सुप्रीम को एस सी एस टी के प्रमोशन में लगेगा। तो क्रीमी लेयर कॉन्सेप्ट जो है अप्लाई होना चाहिए या नहीं अप्लाई होना चाहिए एस सी एस टी में रिजर्वेशन के दौरान जब प्रमोशन में दिया जाएगा तब। तो ये पहले एक फाइव बेंच जजेस थी, उसने कहा कि यस ऐसा होना चाहिए। तो हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक रिव्यू पिटीशन डाली है कि एक सात जजों की बेंच को इसको भेजा जाए। तो अभी सात जजेस की बेंच में इसको भेज दिया गया, वो इसको रिव्यू करेगी कि ऐसा होना चाहिए या नहीं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने जर्नैल सिंह वर्सेज एक लक्ष्मी नारायण गुप्ता केस में कहा गया था कि जो एस सी एस टी की क्रीमी लेयर है वो लागू होना चाहिए। इंदिरा साहनी केस जो था union of union of India दोनों के बीच में लड़ा गया, Indira Indira Sawhney versus union of India 1992 में। और उसी की तरह के मंडल कमीशन बनाया गया था, उसने कहा था कि मंडल कमीशन की ऐसी रिकमेंडेशन भी थी कि क्रीमी लेयर होना चाहिए। और वर्तमान में आठ लाख 2017 से क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट लागू है कि इसमें ओबीसी में। प्रेसिडेंशियल लिस्ट अंडर आर्टिकल तीन सौ three forty one and three fifty two of the constitution, हाँ three forty one and three fifty forty two के तहत एससी और एसटी को सम्मिलित किया जाता है।
जब भी आर्टिकल 341 और 342 में किसी भी जाति को इंक्लूड कर लिया जाता है तो उनको एस सी एस टी का दर्जा मिल जाता है। जब एस सी एस टी का दर्जा मिल जाता है तो फिर बाकी जितने भी प्रावधान है इंडिया के, मीन संविधान में जितने भी इनको रिजर्वेशन के प्रावधान है, जितने भी छात्रवृत्ति के प्रावधान है, जितने भी और कोई लाभ है, इनकी रिजर्वेशन की सीटें हो, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा चाहे विधानसभा, उन सभी का लाभ इनको, इन जो भी जाते हैं इसमें आ जाएगी, उनको इसका लाभ मिलेगा। तो यहाँ पर इंदिरा साहनी केस से रिलेटेड कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है, आज भी रिजर्वेशन संबंधित क्वेश्चन पूछ लेगा कि क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट, साथ ही में लेयर विद इन लेयर या फिर ग्रुप विद इन ग्रुप, ये भी क्वेश्चंस कई बार आ जाता है। कोडिफिकेशन, इसमें लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में जो फर्स्ट लॉ कमीशन बना था, लॉ कमीशन कई बार पूछ लेता है कि लॉ कमीशन क्या है इंडिया में। मिजल्स एंड रूबेला पिछली बार हेपेटाइटिस बी पे 2019 में पूछ लिया, तो इस बार मिजल्स पे पूछ लेता है, पूछ सकता है हेपेटाइटिस बी पे वैक्सीन है या नहीं, ऐसे करके पिछली बार पूछ लिया। फार्मर्स असिस्टेंस पीएम किसान हमने पहले बहुत अच्छे से देख ली कि पीएम किसान योजना क्या है, 6000 पर मंथ दिया जाता है, 2000 हर चार महीने के अंतराल में दिया जाता है। और पीएम किसान एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मीन्स पूरे के पूरे 100% फंडिंग कहाँ से होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट से। United Nation Framework Convention on Climate Change, इस पर मेंस में क्वेश्चन आ चुका है कि ये क्या है, इसका क्या रोल है। आईपीसीसी की इस रिपोर्ट का हम उपयोग मेंस में कर सकते हैं। पेरिस एग्रीमेंट जब 2015 में हुआ था तो 2016 में पेरिस एग्रीमेंट से तीन क्वेश्चन पूछ लिए गए थे डायरेक्ट मेंस में। एक क्वेश्चन था INDC, intended national determined contribution, दूसरा क्वेश्चन इंटरनेशनल सोलर अलायंस में पूछ लिया गया था, और तीसरा क्वेश्चन जो हमने अभी अभी हाल ही में बात की थी कि तीसरा क्वेश्चन जो ग्रीन क्लाइमेट फंड था टेन बिलियन डॉलर का, उसके बारे में बात की गई थी। लोक अदालत पे एक क्वेश्चन आ चुका है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे इंडिया में कि इंडिया में लोग ज़्यादातर गरीब हैं तो वो लीगल सर्विस जो है उसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो कैसे उनको लीगल सर्विस जनरली फ्री में प्रोवाइड किया जाए। तो इस टाइप से यूपीएससी डिफरेंट एंगल्स में करंट के जो मुद्दे हैं वहाँ से क्वेश्चन चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, वहाँ पर क्वेश्चंस उठाते रहते हैं। मैंने आज ओरली आपको बता दिया कि कौन-कौन से मेंस में क्वेश्चंस ऑलरेडी आए हुए हैं, तो आप ये अपनी तैयारी को साथ इस तरीके से करते रहिए। My dear friends, thank you very much for today's news discussion. Thank you.